Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं LVM3 के बारे में। isro ने श्री हरिकोटा satish Dhawan अंतरिक्ष स्टेशन से 36 उपग्रहों को ले जाने वाला भारत का सबसे बड़ा LVM3 rocket को लॉन्च किया है। isro ने ब्रिटेन के वनवेब के लिए 36 उपग्रहों के इस दूसरे बैच का अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया है। यह कंपनी की फर्स्ट जनरेशन के लोअर अर्थ ऑर्बिट यानी कि LEO तारामंडल समूह को पूरा करेगा, जिससे कंपनी 2023 में वैश्विक कवरेज शुरू कर सकेगी। isro के कमर्शियल सैटेलाइट लॉन्चिंग के क्षेत्र में इससे उसकी सफलता और मजबूती से आगे बढ़ेगी। अब हम बात करेंगे उपग्रहों के बारे में। जिन उपग्रहों को लेकर LVM3 ने उड़ान भरी, उनका कुल वजन 5805 टन है। इस मिशन को LVM3 M3 one wave India 2 के नाम से भी जाना जा रहा है। isro ने ट्वीट करके इस मिशन के लॉन्चिंग की जानकारी सभी को दी। ब्रिटेन की वन वेव ग्रुप कंपनी ने isro की वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड से बेहतर उपग्रह लॉन्च करने का करार किया था। इनमें से 23 अक्टूबर 2022 को 23 उपग्रह isro पहले ही लॉन्च कर चुका है। बाकी उपग्रह पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किए जाएंगे। isro की इस लॉन्चिंग से पृथ्वी की कक्षा में वेब वन कंपनी के उपग्रहों की कुल संख्या 616 हो जाएगी। वहीं isro के लिए इस साल का ये दूसरा प्रक्षेपण है। अपने पहले 36 सैटेलाइट की लॉन्चिंग के बाद ब्रिटिश वनवेब ने कहा था कि NSIL और isro के साथ उनकी साझेदारी ने 2023 तक भारत में कनेक्टिविटी प्रदान करने की अपनी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित किया है। यह न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड द्वारा अपने ग्राहक नेटवर्क एक्सेस एसोसिएशन लिमिटेड यानी कि वनवेब यूके के लिए अंतरिक्ष विभाग के तहत किया गया दूसरा वाणिज्यिक उपग्रह मिशन है। अब हम बात करेंगे LVM3 rocket की विशेषताओं के बारे में। isro का LVM rocket 4 टन वर्ग के उपग्रहों को जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में लॉन्च करने में सक्षम है। यह 3 स्तरीय व्हीकल है जिसमें 2 सॉलिड मोटर स्ट्रेपन, एक लिक्विड प्रोपेलेंट कोर स्टेज और एक क्रायोजेनिक स्टेज वाला वाहन है। यह वनवेब के उपग्रहों को पृथ्वी की सतह से 1200 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर लोअर अर्थ ऑर्बिट की कक्षा में स्थापित करने में सक्षम है। LVM3 rocket ने चंद्रयान 2 सहित अपनी लगातार छठी सफल उड़ान भरने में सक्षम ये रहा है। इस बार 5805 किलोग्राम पेलोड को लो अर्थ ऑर्बिट में पहुंचाया है। इससे पहले इसका नाम GSLV Mark 3 था। LVM3 की कुल लंबाई 43.5 मीटर है और इसका वजन 644 टन है। यह अपने साथ 8000 किलो यानी 8 टन तक पेलोड ले जाने में सक्षम है।
अब हम बात करेंगे इस मिशन के महत्व के बारे में। यह मिशन यूके और भारतीय अंतरिक्ष उद्योगों के बीच बढ़ते सहयोग को दिखाता है। भारत की तरफ से भारतीय एंटरप्राइजेस वन वेब में एक प्रमुख निवेशक और शेयरधारक है। ब्रिटिश अंतरिक्ष वन वेब कंपनी का कहना है कि यह सैटेलाइट पूरे भारत में न केवल उद्यमों के लिए बल्कि कस्बों, गांवों, नगरपालिकाओं और स्कूलों के लिए भी सुरक्षित समाधान ढूंढने में मददगार है और देश भर के सबसे कठिन पहुंच वाले क्षेत्रों के लिए भी ये मददगार साबित होगा। वन वेब लिमिटेड एक ग्लोबल कम्युनिकेशन नेटवर्क है जिसका उद्देश्य सरकारों और व्यवसायों को इंटरनेट कनेक्टिविटी की सुविधा देना है। अब हम बात करेंगे इन स्पेस के बारे में। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र यानी कि इन स्पेस की स्थापना अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत एक सिंगल विंडो एजेंसी के रूप में की गई है, जिसे अंतरिक्ष डोमेन में निजी क्षेत्र की गतिविधियों को बढ़ावा देने, समर्थन देने और प्राधिकृत करने के लिए बनाया गया है, जिसमें युवा उद्यमी और अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में रुचि रखने वाले छात्र शामिल हैं। इसका मुख्यालय अहमदाबाद में स्थित है। इसके साथ ही आज का हमारे टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.